English के जो मॉडल्स हैं ना, उसमें आज का जो पार्ट होगा वो होगा Should मॉडल के ऊपर। Should मॉडल का कंप्लीट यूज़ यहाँ पर आप सीखेंगे किस तरीके से आप कौन-कौन सी सिचुएशन में, कौन-कौन सी मेन वर्ब के साथ, कौन-कौन सी हेल्पिंग वर्ब के साथ इस Should का यूज़ करते हैं, बहुत ही इजी तरीके से सरल भाषा में। तो चलिए देख लेते हैं क्या है इसके यूजेस। जो Should मॉडल है ना, इसका कई तरीके से यूज़ किया जाता है। Should का जैसे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ यूज़ करेंगे तो सेंस आएगा करना चाहिए। Should have के साथ यूज़ करेंगे तो करना चाहिए था पास्ट में। Should be यानी कुछ भी होना चाहिए, आपको कहीं पर होना चाहिए। Should be के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाएगी ना तो किया जाना चाहिए, कोई भी काम किया जाना चाहिए, पैसिव में आ जाएगा। Should have been और उसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाता है तो होना चाहिए था, यानी कि पास्ट में आपको कुछ होना चाहिए था या कहीं पर होना चाहिए था, ये सेंस निकलता है। Should have का पास होना चाहिए, कुछ भी आपके पास कोई चीज़ है तब हम Should have का यूज़ करेंगे। पास्ट में अगर आपके पास कुछ था, कोई भी ऑब्जेक्ट था, कोई भी थिंग थी, कोई भी चीज़ थी, वस्तु थी, तो Should have had का यूज़ होगा, पास होना चाहिए था। Should have to यानी करना ही चाहिए, कोई भी काम आपको करना ही चाहिए का सेंस आता है। Should have had to का यूज़ होगा, करना ही चाहिए था पास्ट में। तो इस तरीके से ये कंप्लीट यूज़ है Should के। तो डिटेल में बहुत इजी तरीके से एक एक करके सीखते हैं। देखिए सबसे पहले आ जाइए Should के यूज़ पर। सिर्फ Should का यूज़ देखेंगे तो Should का यूज़ करेंगे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ और इसका जो हिंदी में मीन जाएगा करना चाहिए के सेंस में। जब भी हम एडवाइस देंगे ना प्रेजेंट में कि आपको ऐसा करना चाहिए, आपको वहाँ जाना चाहिए, आपको आना चाहिए, आपको बोलना चाहिए, आपको पढ़ना चाहिए, आपको लिखना चाहिए, इस तरीके के वाक्यों में, सेंटेंसेस में आप Should का यूज़ कर दें प्रेजेंट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ। जैसे कि you should sleep, आपको सोना चाहिए, you should sleep. You should go there, आपको वहाँ जाना चाहिए, you should go there. You should study, आपको पढ़ाई करनी चाहिए। You should understand, आपको समझना चाहिए। We should go to park, हमें पार्क जाना चाहिए। They should write, उन्हें लिखना चाहिए। तो चाहिए के सेंस में प्रेजेंट में एडवाइस के तौर पर आप Should का यूज़ कर सकते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ। ये पहला जो बेसिक इस्तेमाल है, यूज़ है इस Should का। चलिए अब नेक्स्ट यूज़ देखें। Should have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है तो करना चाहिए था। सेम यही कंडीशन रहेगी, यानी कि Should के साथ जब हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देते हैं तो प्रेजेंट में एडवाइस देते हैं, लेकिन हमको पास्ट में अगर कोई एडवाइस देनी हो, पास्ट एडवाइस के लिए हम Should have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देते हैं।
जैसे you should have slept, आपको सोना चाहिए था। अब यहाँ पर Should have के बाद स्लीप की थर्ड फॉर्म स्लेप्ट का यूज़ हुआ है और Should have का साथ में यूज़ हुआ है। You should have gone there, आपको वहाँ जाना चाहिए था। आपको वहाँ जाना चाहिए अभी प्रेजेंट में तो you should go there. आपको पास्ट में वहाँ जाना चाहिए था तो you should have gone there. इस तरीके से आप इनको अलग-अलग करके, अ, समझ सकते हैं, यानी कि किस तरीके के दोनों सेंटेंसेस बन रहे हैं। देखिए नेक्स्ट देखिए, you should have studied, आपको पढ़ाई करनी चाहिए थी। आपको पढ़ाई करनी चाहिए थी तो you should have studied. अभी प्रेजेंट में आपको पढ़ाई करनी चाहिए तो you should study, ऐसा सेंटेंस बन जाएगा। Next, you should have understood, आपको समझना चाहिए था। अभी समझना चाहिए तो you should understand, past में समझना चाहिए था तो you should have understood. Understand का अंडरस्टूड बन गया क्योंकि यहाँ पर we three का इस्तेमाल होता है Should have के साथ। आपको पार्क जाना चाहिए था तो you should have went to park, आपको पार्क जाना चाहिए था। और अभी जाना चाहिए तो you should go to park, इस तरीके से आ जाएगा। They should have written, उन्हें लिखना चाहिए था। They should have written, उन्हें लिखना चाहिए था। उन्हें लिखना चाहिए तो they should write, they should write, और उन्हें लिखना चाहिए था they should have written. तो इस तरीके से प्रेजेंट में एडवाइस के लिए हम Should और we one का यूज़ करते हैं, Should के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का, और इसका सेंस जाता है करना चाहिए, और करना चाहिए था तो Should have we three का यूज़ करेंगे। ये हो गए दो Should के यूज़। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, दोनों को कंपेयर करके सेंटेंसेस बना के इनकी प्रैक्टिस करनी है। अगला जो यूज़ है वो Should be के साथ हम क्या करेंगे, कोई वर्ब नहीं आएगी यहाँ पर, Should be के साथ आपको ऑब्जेक्ट लिखना है। Should be के साथ ऑब्जेक्ट आएगा, यहाँ पर जो है काम नहीं होगा, यानी कहीं या कुछ, जो सब्जेक्ट होगा ना उसको कहीं पर होना चाहिए या कुछ होना चाहिए के सेंस में हम प्रेजेंट टाइम में इस Should be का यूज़ करते हैं, ऑब्जेक्ट के साथ कोई वर्ब नहीं आएगी। ठीक है, Should और बी। सेंटेंसेस बनेंगे जैसे कि आपको टीचर होना चाहिए, आपको घर पर होना चाहिए, आपको स्कूल में होना चाहिए, आपको ऑफिस में होना चाहिए। तो कहीं पर होना चाहिए और कुछ होना चाहिए के सेंस में हम Should be का यूज़ कर लेंगे, विदाउट वर्ब के ऑब्जेक्ट लग जाएगा। जैसे कि you should be a teacher, आपको टीचर होना चाहिए, you should be a teacher present में। You should be at home, आपको घर पर होना चाहिए। You should be a singer, आपको सिंगर होना चाहिए। You should be rich, तो रिच होना भी यहाँ पर काम नहीं है, ठीक है, आपको अमीर होना चाहिए। We should, आपको नहीं, यहाँ पर we they रखा है तो हमें अमीर होना चाहिए इस सेंस में।
We should be honest, हमें ऑनेस्ट होना चाहिए। You should be in office, आपको ऑफिस में होना चाहिए। तो यहाँ पर वी और वी है यानी कि हमें, और बाकी you subject है। जो यू और वी जो सब्जेक्ट है उनको कुछ होना चाहिए या कहीं पर होना चाहिए, तो Should बी का यूज़ किया गया है इन सब में, और लास्ट में कुछ या कहीं पर होना चाहिए ये सेंस आएगा। तो क्लियर हो गया होगा, Should बी के साथ प्रेजेंट में आपको कहीं पर या कुछ होना चाहिए। Should बी के साथ अगर we three आ जाती है तो जितने भी मॉडल वर्ब्स होते हैं ना उनके साथ बी लगने के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाती है ना, तो आप समझ जाएं कि वो सारे के सारे पैसिव वॉइस है, पैसिव सेंटेंसेस है, यानी कि किया जाना चाहिए, कोई काम किया जाना चाहिए, ये सेंस निकलेगा। जैसे कि फूड Should बी कुक्ड, यानी कि खाना, खाना बनाया जाना चाहिए। The house Should be clean, घर को साफ किया जाना चाहिए। चिल्ड्रन Should बी टॉट, बच्चों को पढ़ाया जाना चाहिए। This door Should be open, इस दरवाजे को खोला जाना चाहिए। The carpet Should be clean, carpet को क्लीन किया जाना चाहिए, साफ किया जाना चाहिए। तो कोई भी काम किया जाना चाहिए ना, इस सेंस में आप Should बी और फिर we three का यूज़ करेंगे। We three लग जाती है Should बी या कोई भी मॉडल हुआ, can be, could be, must be, तो वहाँ पर वो सेंटेंसेस पैसिव में कन्वर्ट हो जाते हैं। पैसिव में क्या होता है कि कोई काम किया जाना चाहिए, ऐसा सेंस निकलता है, किया जाना चाहिए, हिंदी में ये सेंस निकलेगा। चलिए Should बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ आपने देख लिया। अभी देखा आपने Should बी के साथ ऑब्जेक्ट का यूज़ देखा था, ऑब्जेक्ट का यूज़ देखा यानी कि कहीं पर या कुछ होना चाहिए सब्जेक्ट को, कर्ता को, और Should बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि कोई काम किया जाना चाहिए। चलिए अब अगला यूज़ देख लें, Should have been. हमने देखा था Should बी के साथ ऑब्जेक्ट देखा था ना, अब यहाँ पर Should have been के साथ ऑब्जेक्ट है। जैसे हमने Should बी के साथ ऑब्जेक्ट देखा सेम वही है, लेकिन ये पास्ट में यूज़ होगा, यानी कि पास्ट में होना चाहिए था, किसी को कहीं पर होना चाहिए था या कुछ होना चाहिए था, इस सेंस में हम पास्ट के लिए Should have been का यूज़ करेंगे। यहाँ पर भी वर्ब नहीं आएगी, Should have been already है, उसके बाद हम ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे। जैसे कि you Should have been a teacher, आपको टीचर होना चाहिए था, you Should have been a teacher past में। You Should have been rich, आपको अमीर होना चाहिए था, आपको अमीर होना चाहिए था। You Should have been at school, आपको स्कूल पर होना चाहिए था। You Should have been honest, आपको ईमानदार होना चाहिए था। You Should have been rich, आपको रिच अमीर होना चाहिए था, ये ऑलरेडी है। तो इस तरीके से Should बी यानी प्रेजेंट में जो सब्जेक्ट है वो कहीं पर है या कुछ है के सेंस में आएगा, और Should have been जो सब्जेक्ट है ऑब्जेक्ट के साथ आएगा। Should have been जो सब्जेक्ट है वो कहीं पर था या कुछ था के सेंस में पास्ट में, और प्रेजेंट में आप Should बी का और पास्ट में Should have been का ऑब्जेक्ट यूज़ करेंगे ऑब्जेक्ट के साथ। तो यहाँ पर Should बी और Should have been में कोई भी काम नहीं हो रहा है, ठीक है, ऑब्जेक्ट का यहाँ पर यूज़ है। अब चलिए अगला यूज़ देख लें। अगला यूज़ है Should have के साथ नाउन का यूज़। पास होना चाहिए, किसी के पास कुछ होना चाहिए, इस सेंस में हम Should have का यूज़ करते हैं। जैसे कि किसी के पास मोबाइल होना चाहिए, किसी के पास पेन होना चाहिए, तुम्हारे पास कॉपी होनी चाहिए, तुम्हारे पास लैपटॉप होना चाहिए, तुम्हारे पास कार होनी चाहिए, तुम्हारे पास बाइक होनी चाहिए। इस सेंस में हम Should have का यूज़ करेंगे। जैसे हम हैज़ और हैव का यूज़ करते हैं ना प्रेजेंट में हमारे पास कुछ है के सेंस में, तो उसी तरीके से Should लगा दें तो चाहिए का सेंस हो जाएगा और पास है का मतलब हैव। जैसे कि you Should have a phone, आपके पास फ़ोन होना चाहिए। You Should have a car, आपके पास कार होनी चाहिए। You Should have a book, आपके पास बुक होनी चाहिए। You Should have a computer, आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए। You Should have a bike, आपके पास बाइक होनी चाहिए। You Should have knowledge, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। तो इस तरीके से प्रेजेंट में आपके पास कुछ होना चाहिए, इस सेंस में Should have का यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर भी कोई वर्ब आपको दिखाई नहीं देगी, Should have के बाद नाउन दिखाई दे रहा है। अब अगला यूज़ देखें, Should have had, same यही सिचुएशन रहेगी लेकिन पास्ट के लिए, पास होना चाहिए था के सेंस में आप Should have had का यूज़ करेंगे। अभी प्रेजेंट में आपके पास कुछ होना चाहिए तो Should have, past में आपके पास कुछ होना चाहिए था तो Should have had, और इसके बाद भी आपको नाउन देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर भी कोई वर्ब नहीं आएगी अलग से। देखें, you Should have had a phone, आपके पास फ़ोन होना चाहिए था पास्ट में। You Should have had a car, आपके पास कार होनी चाहिए थी पास्ट में। You Should have had a book, आपके पास बुक होनी चाहिए थी। You Should have had a computer, आपके पास कंप्यूटर होना चाहिए था। You Should have had a bike, आपके पास बाइक होनी चाहिए थी। जैसे कि हम प्रेजेंट में हैव का यूज़ करते हैं ना, तो हैड का यूज़ हमारे पास कुछ भी चीज़ थी इस सेंस में हम हैड का यूज़ करते हैं, तो उस तरीके से आप याद रख सकते हैं। कंपैरिजन कर लें, Should have present में आपके पास कुछ होना चाहिए, Should have had past में आपके पास कुछ होना चाहिए था के सेंस में। चलिए अब नेक्स्ट यूज़ देख लें, Should have To, should have to. जैसे हम have to का यूज़ करते हैं ना, कोई काम करना करना है या करना पड़ा इस सेंस में, तो कोई काम करना ही चाहिए के सेंस में हम Should have to का यूज़ करते हैं प्रेजेंट में। Should have to यानी कि करना ही चाहिए। You should have to, you should have to speak, आपको बोलना ही चाहिए। You should have to go there, आपको वहाँ जाना ही चाहिए। You should have to help him, आपको उसकी मदद करनी ही चाहिए। You should have to write, आपको लिखना ही चाहिए। कोई काम करना ही चाहिए इस सेंस में प्रेजेंट में Should have to का आप यूज़ करेंगे। टू के बाद यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करेंगे, जैसे हम have to में यूज़ करते हैं सेम वैसे ही। चलिए अब अगला यूज़ सेम यही कंडीशन है, बस पास्ट में आपको कोई काम करना ही चाहिए था तो यहाँ पर आपको एक हैड और लगा देना है। तो should have had to, should have had to करना ही चाहिए था, पास्ट में कोई काम आपको करना ही चाहिए था इस सेंस में। जैसे कि you should have had to speak, आपको बोलना ही चाहिए था। You should have had to go there, आपको वहाँ जाना ही चाहिए था। You should have had to help him, आपको उसकी मदद करनी ही चाहिए थी। You should have had to write, आपको लिखना ही चाहिए था। Should have had to present में आपको कोई काम करना ही चाहिए, पास्ट में आपको कोई काम करना ही चाहिए था। You should have had to का यूज़ कर कर आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। बहुत ही इजी वे में यहाँ पर मैंने आपको मॉडल Should के यूजेस बताए हैं। जैसे हम have to का यूज़ करते हैं, आगे Should लगा दिया है तो करना ही चाहिए, ना ना है करना है या करना पड़ा have to, और करना ही चाहिए तो Should have to. तो इसी तरीके से एक एक करके आप जो ये मॉडल है Should, इनके सेंटेंसेस बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। हैव का यूज़ करते हैं हम, जैसे have had का यूज़ करते हैं टेंसेज में, कोई भी चीज़ हमारे पास है के सेंस में और होनी चाहिए तो Should लगा दें Should have से पहले। तो इस तरीके से बहुत सिंपल वे में यहाँ पर आपने Should के कंप्लीट यूजेस सीखे हैं।